सही सलामत हो?
Good evening sir. Yes sir.
Good evening.
Yes sir.
Yes.
हाँ भाई, पेपर का डिस्कशन करना है।
सर इजी था।
Yes sir.
Ayush कह रहा है इजी था।
यस।
ठीक था सर।
कितने अंक प्राप्त किए?
152।
132 तो इसका मतलब इजी नहीं था।
52 सर।
वन ये
152।
One fifty two बोला सर।
ये ठीक है, ये ठीक है, 150 नंबर ठीक है। इशमीत के 110 आए टोटली।
इशमीत ने टेस्ट नहीं दिया।
नहीं दिया तो मार्क्स कहाँ से आएँगे?
<laughs> पिछली बार की बात कर रहा था मैं।
नहीं सर, पिछली बार मेरे वन वन सेवेंटी।
165। क्या बात है। इस बार तुमने टेस्ट क्यों नहीं दिया वैसे?
सर एक्चुअली ना मैं काफ़ी ज़्यादा बीमार थी, फिर मम्मा ने सियाल सर को कॉल करा तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं, अगर प्रिपरेशन नहीं है तो एक बार मत दो, लेकिन घर पे ट्राई कर लेना, तो मैं आज ट्राई करूँगी सर।
ओके चलो।
फिर एकदम से काफ़ी ज़्यादा बीमार हो गई, पता ही नहीं चला क्या हो गया।
ओके, कोई एलर्जी वेलर्जी होगी होगी।
पता नहीं सर।
सर वो धुआँ है ना सर, सब बीमार हो रहे हैं सर यहाँ पर।
धुआँ को, अच्छा वो पराली वाला?
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
आहा, ये वापिस शुरू हो गया काम है।
Yes sir.
हम्म, हम्म, हम्म। चलो दो तीन सालों में जनता ही खत्म हो जाएगी और पराली किस लिए जलाएँगे? खत्म।
क्या सर?
मैं कहा दो चार पाँच सालों में जनता खत्म, फिर <laughs> ना राइस उगेंगे ना उसकी फिर आगे काम होएगा कुछ ना कुछ। बाकी रहा सा काम वो थर्मल कर देते हैं दो तीन।
यस।
हम्म। हाँ भाई, forty six, forty seven, forty eight में कोई आपको?
No sir.
No sir.
गुरसिद्धक के कितने आए?
Sir 157।
Okay, वो एक सौ पचास से ऊपर आने लग गए बच्चों के नंबर। स्नेहा क्या आए हैं? 87।
नहीं सर, इतने भी कम नहीं आए।
नहीं, मेरे को तो अभिनव ने बताया।
आए तो कम ही है, बट इतने भी कम नहीं है।
ओके, ये अच्छी बात है।
अच्छी बात है सर।
पिछले तीन क्वेश्चन कम नहीं आना अच्छी बात है। <laughs> पिछले तीन क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं था आपको, अब ये डिस्कस नहीं होएगा, ये समझ लेना, अभी बात कर लो।
सर फिफ्टीएथ क्वेश्चन बता दो।
मोस्ट एसिडिक जिसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जुड़ा हुआ है, याद करो।
यस।
और सबसे अच्छा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग यहाँ पड़ा हुआ है, that's why your answer should be second. Acidic Nature बढ़ाने के लिए इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का वहाँ होना अति आवश्यक है,
yes. यस।
तो इसीलिए उसका एसिडिक नेचर ज्यादा हो गया। अगला नंबर बोलो भाई, अभी तक सिर्फ चार पाँच वीडियो ऑन हुए, बाकी क्या कर रहे हैं भाई?
एटी सेवेंथ क्वेश्चन बता दो।
कौन सा?
Eighty seven.
Forty seven
Fifty seven sir वो बोलिए।
फिफ्टी सेवन से पहले कुछ है? चलो अब वापस मैं पीछे नहीं जाऊंगा इससे।
सर मैंने फिफ्टी सेवन नहीं बोला।
फिफ्टी सेवन कर रहा हूँ।
सर मैंने फिफ्टी सेवन नहीं बोला, मैं ये बोल रही हूँ।
तो आप बोलो फिर कौन सा बोला?
मैंने तो काफी पीछे का नंबर बोला, एटी सेवन था सर।
एट्टी सेवन पे आता हूँ अभी ना। फिफ्टी सेवन तो नहीं है ना किसी का फिर?
No
No sir.
चलो
सर फिफ्टी एट है।
फिफ्टी एट में तो देख के पहचान में आ रहा है। ये देखो Amide group पड़ा हुआ है।
Yes.
प्रिंसिपल फंक्शन ग्रुप पूछ रहा है ना वो, अमाइड पड़ा हुआ है। चलो इसके आगे
No doubt.
इनमें से कोई डाउट?
सर मेरा सिक्सटी टू गलत हुआ सर।
62 गलत क्यों हुआ पता चला?
बता दो सर।
ये एक है, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये चार हो गया, ये पांच हो गया। अब इस चेन में ना ये भी कॉन्टिन्यूअस है, ये भी कॉन्टिन्यूअस है, ये भी कॉन्टिन्यूअस है और ये भी कॉन्टिन्यूअस है। इसका मतलब इन सबको छोड़ना पड़ेगा, चेन से बाहर करना पड़ेगा, क्योंकि ओपन चेन के अंदर तीन बार भी ये ग्रुप आ जाए, मिनिमम तीन बार भी ग्रुप आ जाए, मिनिमम तीन बार भी ग्रुप आ जाए, तो आपको एक्स्ट्रा सफिक्स लगाना ही पड़ता है। बस छोड़ दो इन सबको। अब शुरू करें, one Two three four.
Yes sir.
अब तुम्हारे टू पे तो मिथाइल है, है बिल्कुल, और ये आपके पास carbonitrile, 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 ये सारे कार्बोनाइट्राइल बन जाने हैं। Butane one two three four tri carbonitrile.
Yes sir.
अगला नंबर बोलो भाई।
सर सिक्सटी थ्री। सर ये question नहीं है, आपके क्वेश्चन है।
The first
सर आपका डिफरेंट है।
सर हमारे तो सर क्वेश्चन ही नहीं है।
सर ये क्वेश्चन
यस सर क्वेश्चन ही नहीं आया।
ये क्वेश्चन
आया ही नहीं सर ये पेपर में।
नहीं सर।
सिक्सटी थर्ड नहीं है सर।
सर सिक्सटी फोर भी नहीं है।
ऐसे ऐसे ना करो यार, मेरे पास तो ये बन के आया था।
सिक्सटी फोर भी नहीं है सर।
अरे रुको भाई, ओए रुको भाई, ओए रुको भाई, ओए रुको भाई।
सर जो नहीं सर अपलोड हुआ है वो डिफरेंट है उसमें।
प्लस वन का केमिस्ट्री ग्रुप ये है, केमिस्ट्री प्लस वन, सोलह दस इक्कीस पंद्रह नंबर बैच का था यार ये। मैं गलती कर रहा था यार। हाँ, इसको हम इस दुनिया से हटा ही देते हैं, इसकी जगह एक नया डॉक्यूमेंट खोल लेते हैं। अब आप क्वेश्चन बोलो।
सर एक वो वाला क्वेश्चन था जिसमें उन्होंने रॉन्ग
वापस चलते हैं, वापस चलते हैं, वापस चलते हैं, वापस चलते हैं।
Sir six
46 से लेकर 48 तक डाउट्स,
नो.
उसके बाद 50 नंबर तक के डाउट्स,
No.
60 number तक के डाउट्स।
सर एक वो क्वेश्चन था ना जिसमें उन्होंने रॉन्ग आईयूपीएसी नेम दिया।
नंबर नंबर बताओ, नंबर बताओ।
Sir fifty two fifty two
sir अभी नहीं मेरे पास क्वेश्चन
ऐसे तो मेरे लिए भी ढूंढना मुश्किल हो जाएगा ना।
sir five two
अब मेरे पास पेपर आ गया ओरिजिनल, जो पेपर तुम्हारा आया था ना, C H two C O C H two C H three, ये तो सोखा सा है। One two three four five, इधर से करोगे तो चौथे नंबर पे कीटो आएगा, इधर जब लेफ्ट से करोगे तो तीसरे नंबर पे कीटो आएगा। तो ये आपसे पूछ रहा है correct locant of the carbonyl group in the compound, third number, जिसने भी 52 पूछा था।
सर फिर मैं वो क्वेश्चन बाद में पूछ लूँ क्वेश्चन पेपर से देख के।
five था सर।
हाँ हाँ,
अभी क्वेश्चन पेपर नहीं है।
सर बहुत गलत ब्लंडर किए इस बार, बहुत गंदे ब्लंडर किए।
ये तो गलत बात है। 60 नंबर तक के डाउट्स, 60 नंबर तक के डाउट्स।
Negative fifty eight.
अभी बताया था इसमें अमाइड फंक्शनल ग्रुप है।
यस सर यही okay yes sir.
हम्म, 65 नंबर तक के डाउट्स,
Sir sixty. Sir sixty.
60,
Five
Yes sir.
60 number,
Yes sir.
sir sixty five
Three.
60, 60 नंबर कितनी बार करवाओगे भाई?
भी है सर।
ये तुम्हें क्लास में भी कम से कम 3-4 बार करवा दिया था, हैं? इसका मतलब क्लास में तुम लोग ध्यान ही नहीं देते हो। इवन नहीं करवाना चाहिए तुम लोगों को ये क्वेश्चन, तो मुझे ना बिल्कुल नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि करवाया जा चुका है कई बार ये क्वेश्चन।
Yes sir.
A one कराया।
Yes.
यस।
हाँ करवाया हुआ यार, एक बार थोड़ी करवाया, कई बार करवाया।
Yes sir. Yes sir.
Yes
ये तो वैसे भी याद
1 2 हो गया।
Sir.
हो गया।
टू टाइम्स
हाँ लो कर लो बात। अब बच्चे इतना तक बोल रहे हैं कि वैसे ही याद हो गया, ठीक है ना।
राइट।
5 की चेन चूज करनी है इसके अंदर, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5। जब 4 की आ रही है और 5 की आ रही है तो 5 की चूज करोगे। थर्ड नंबर पे आपका कौन जा रहा है, एन जा रहा है। तो अब आपके पास एन पे इथाइल है, तो एन पे इथाइल पहला नंबर, 3 पे मिथाइल और एन पे methyl, 3 and dimethyl, pentane 3 amine पहला आंसर आ गया। इसको हमने आरपीएस में असाइनमेंट में भी किया और बुक में भी किया, दो जगह किया था इस क्वेश्चन को।
Yes. Yes.
Yes sir.
करे।
और इसको करने का तरीका भी बताया था, आप एक बार इसको उड़ा दिया करो, यहाँ एन एच टू लिख लिया करो, फिर इसका नाम रख दो, 3 मिथाइल पेंटेन 3 अमाइन हो गया। उसके बाद इस पर लिखा हुआ सब कुछ साथ साथ में लिख डालो, बड़ा सिंपल है। ये लो, एन पर मिथाइल, एन पर इथाइल, और दो मिथाइल थे इसलिए इकट्ठे करके लिख दी उसने, 3 एन एन डाई मिथाइल। 70 नंबर तक कुछ बोलो।
Sixty three.
63 भी बुक का क्वेश्चन है, इसका मतलब बुक भी नहीं करते आप लोग।
सर सिक्सटी थ्री का थर्ड नहीं होना चाहिए।
चेक कर लेते हैं, अगर ऐसा कुछ हुआ तो बदल देंगे आंसर। आपको बताया था प्राइमरी अमाइन पे एक कार्बन जुड़ा होता है और OH टर्शरी कार्बन से डिसाइड होता है। प्राइमरी अमाइन मतलब नाइट्रोजन पे एक कार्बन, सेकेंडरी अमाइन मतलब नाइट्रोजन पे दो कार्बन, टर्शरी अमाइन मतलब नाइट्रोजन पे तीन कार्बन। तो पहले वाला टर्शरी अल्कोहल है, दूसरे वाला प्राइमरी अमाइन है।
Yes sir. Okay sir.
Tertiary alcohol के लिए कार्बन का टर्शरी होना मस्ट है और अमाइन के लिए टर्शरी होने के लिए नाइट्रोजन पे तीन कार्बन होने मस्ट है।
Okay sir.
64, 65 से लेकर 70 तक।
No sir. Seventy two question sir.
72 question अपने 55 क्वेश्चन चेक करो अपने नोट्स के अंदर, कॉपी के अंदर, अगर आपने बनाए थे। ये मैंने आपसे मंगवाए नहीं थे, लेकिन मुझे शक था कि आप लोग नहीं करोगे।
Yes
ये देखो स्ट्रक्चर क्या बना हुआ है, डाइट सेकेंडरी ब्यूटाइल कीटोन, इसका कॉमन नेम, और लिखवाया था आपको, लिखवाया मतलब आपने लिखा थे 55 structure.
yes
Di secondary butyl ketone, ये सेकेंडरी ब्यूटाइल है, ये भी सेकेंडरी, और किस पे जुड़ा हुआ है? कीटोन पे, कॉमन नेम हो गया डाई सेकेंडरी ब्यूटाइल कीटोन। आपके नोट्स में है भाई, क्योंकि आपको कहा था 55 स्ट्रक्चर ऐसे बनाना जिसमें सीओ के दोनों तरफ एक तरफ मिथाइल, फिर ethyl, methyl propyl, methyl secondary butyl ऐसे लगाओ, तो कभी बीच में सेकेंडरी ब्यूटाइल दोनों तरफ लगने का मौका तो आया होगा अगर आपने बनाया है तो, अगर आप ऑनेस्ट रहे हो तो, नहीं रहे हो तो अलग बात है।
yes sir answer भी ये निकाला था, ऑप्शन गलत मार्क कर दिया।
यस सर
चलो
इस पर सर इस क्वेश्चन पर टाइम ज़्यादा लगाया था सर आप क्वेश्चन मार्क सही होता।
चलो कोई बात नहीं। अब 75 नंबर तक,
No sir.
80 number तक, 80 नंबर तक।
No sir.
Sir seventy eight.
Seventy eight, yes sir, seventy eight.
Seventy eight sir.
The number of sp3 hybridized carbon in 3 cyanomethyl pentane 1,5 dinitrile. पहले हम पेंटेन लिख लें, फिर हम 3 पे साइनो लिख लें, फिर हम 1 और 5 पे डाइनाइट्राइल लिख लें, फिर सबको हाइड्रोजन का नाश्ता बांट दें। अब अगर मैं टिक करूँगा तो सोचना क्या है, ये ये sp3 है, sp है, ये sp है, ये sp है। अब जो बच गए उनके पास चार चार सिग्मा बॉन्ड है, वो sp3, sp3, sp3 है। ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन sp होएगा ना, दो सिग्मा बॉन्ड। पहली दिक्कत आपने इसका स्ट्रक्चर ढंग से नहीं बनाया होएगा मुझे लगता है। दूसरी दिक्कत, स्ट्रक्चर बन गया फिर तो दिक्कत बची नहीं है, सैचुरेटेड कार्बन है, चार सिग्मा बॉन्ड है, sp3 है।
Yes sir.
Yes.
80 number तक।
Sir seventy five.
Sir seventy nine.
79 तो बिल्कुल नहीं बताऊँगा, मैंने खुद कराया ये क्वेश्चन क्लास के अंदर।
सर इसका First option.
Yes.
ना, मैं बिल्कुल नहीं कराऊँगा ये क्वेश्चन, मैं खुद क्लास में करवा कर गया हूँ लास्ट डे पे। मैं नोट्स खोल सकता हूँ उसके लिए अपने।
Yes.
Yes sir.
मुझे अच्छी तरह याद है ये बना था स्ट्रक्चर, और इस पे कम से कम पाँच छह मिनट बात हुई थी। इसका मतलब आप क्लास में या तो थे नहीं या आप ध्यान नहीं दे रहे हो, ये बहुत गलत बात है।
नहीं सर वो सेकंड ऑप्शन वो तो याद था सर।
ना ना बिल्कुल नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं बताऊँगा मैं, क्योंकि मैंने खुद बताया क्लास में।
नहीं सर वो तो हो गया था सर।
अगला 75 कौन सा क्वेश्चन था? इसके अलावा कौन सा Question है?
Sir seventy five. Seventy five sir.
क्योंकि आप ना लापरवाह बहुत तो नहीं तो ना ऐसी बात थोड़ी बनती। इतने दिनों में तो मेच्योरिटी ऑफ माइंड आई जाती है ना बच्चे के अंदर। ये बहुत ज्यादा लापरवाही है। अब प्रेफरेंस किसको दे दो? एफएमएस मल्टीपल बॉन्ड को। और ये तुम्हारे बुक का ही क्वेश्चन है मुझे लगता है। और Number वन इसको दिया, नंबर टू इसको दिया, नंबर थ्री इसको दिया, नंबर फोर इसको दिया, नंबर फाइव।
Yes sir.
ये गलत ऑर्डर हो गया, वापस चलते हैं, क्योंकि इसको नंबर वन दे दूँ अगर मैं तो इथेनाइल को नंबर थ्री मिल जाएगा, ये हमारे लिए बहुत फायदा होएगा।
Yes.
फोर एंड फाइव, तो थ्री इथेनाइल कहाँ पर है? दूसरे नंबर पे है। साइक्लोपेंट है वन फोर। आप अपनी तरफ से ओपिनियन दो कि आप क्या सोच रहे थे, ताकि मैं उसमें बात ऐड कर पाऊँ या डिलीट कर पाऊँ, जिसका भी डाउट था ये। चलो हाँ,
Sir fifth का फर्स्ट ऑप्शन मार्क करा था।
फर्स्ट क्यों किया था? जब डबल बॉन्ड एफएमएस भूल ही गए आप, आपसे दस दिन तक लगातार बात हुई एफएमएस की। डबल बॉन्ड को पहला नंबर दोगे तो उसके बाद जो तुम्हारा इथेनाइल है उसको दूसरा तीसरा नंबर आ ही रहा है, अदरवाइज उसको घूम के जाओगे तो पांचवा नंबर आ जाएगा।
एक्सक्यूज मी सर।
हाँ,
इसका फर्स्ट ही नहीं आएगा सर।
सर इसका करेक्ट आंसर फर्स्ट है, हम मैंने भी सेकंड मार्क किया है वैसे तो मेरा गलत है ये वाला question.
one two three three ethynyl four, double bond को वन एंड थ्री दो नंबर ही तो आ रहे हैं,
यस सर मैंने
दूसरे में डबल बॉन्ड को वन फोर आ रहा है।
यस।
हम्म, हम्म, हम्म। एफएमएस का रूल, एफएमएस का रूल अगर मैं यहाँ से शुरू कर रहा हूँ तो इसको आ रहा है वन फोर। अब मैं इसको रब कर दूँ यहाँ से तो हमारी गलती पकड़ में आ सकती है कि हमने क्या गलती की है। लो जी, अगर मैं इसको देता हूँ यहाँ से one two three four and five, तो एफएमएस के अकॉर्डिंगली एम को मिल रहा है वन थ्री, तो मल्टीपल मल्टीपल को वन फोर वन थ्री, ठीक है। ये गलती मैं कर रहा हूँ, वन थ्री एफएमएस के अकॉर्डिंगली रूल सेम रहेगा, जो मैं बार बार चिल्लाए जा रहा हूँ रूल सेम रहेगा, बट वन फोर वन थ्री में से मल्टीपल बॉन्ड की प्रायोरिटी अगेन ज्यादा ही रहेगी। क्लियर? वन फोर वन थ्री में से वन थ्री सजेस्टेबल होगा, तो या तो पहला आंसर बनेगा या चौथा बनेगा, लेकिन चौथा इसलिए नहीं बन सकता क्योंकि टू पे इथेनॉल आ नहीं रहा, पहला इसलिए बनेगा क्योंकि फाइव पे इथेनॉल आ रहा है, और one three is the measurable quantity, measurable one three not one four.
एफएमएस रूल में कोई गलती नहीं, रूल सेम है। 80 नंबर तक, 80 नंबर तक, एक्सेप्ट 79, 85 तक।
Sir eighty five.
Sir eighty.
इसमें आपने एक ब्लंडर किया, मैं बता देता हूँ, ये नया क्वेश्चन था और नया क्वेश्चन मोस्टली आप अटेम्प्ट नहीं करते हो, ये एक साइन देखा है मैंने, करते तो आप वो भी नहीं हो जो ऑलरेडी दिखा, दिखे दिखाए होते हैं। अब इसके दो नाम है, एक आइसोप्रोपाइल और एक इसका नाम है वन मिथाइल इथाइल। इसका नाम है इथाइल और इसका नाम है मिथाइल। अब उसने भाई ने पता क्या किया, इसको वन दे दिया, इसको टू दे दिया और इसको थ्री दे दिया। अब जो मैं कहना चाहता हूं, शायद आप में से एक दो जनता तो क्लिक कर गई होगी कि जब मैं इसका नाम आइसोप्रोपाइल रखता हूं तो तीसरा वाला ई के बाद आ जाएगा, मतलब फर्स्ट के बाद थर्ड आ जाएगा। लेकिन अगर मैं इसका नाम वन मिथाइल इथाइल रखता हूं तो इथाइल के बाद मिथाइल के बाद वन मिथाइल इथाइल आएगा।
Yes sir.
Yes sir.
तो अगर मैं एक नाम रखूं तो मैं ऐसे चलूंगा वन थ्री टू, और अगर मैं इसको आइसोप्रोपाइल की जगह वन मिथाइल तो फिर मेरा नाम उल्टा चलेगा इसका। कैसे? वन टू थ्री, क्योंकि दोनों तरफ से अल्फाबेटिकली चलना है आपने, और दोनों नाम करेक्ट इसलिए होंगे क्योंकि आइसोप्रोपाइल भी आईपैक में सजेस्टेड है और वन मिथाइल इथाइल भी सजेस्टेड है।
Yes sir.
Both are correct. सारा सारा पंगा डाला आइसोप्रोपाइल ने।
Sir eighty three. Yes sir.
Yes
Yes.
Isopropyl के दो नाम सजेस्टेड है, आइसोप्रोपाइल भी और वन मिथाइल इथाइल भी। अगर आइसोप्रोपाइल रखते हो तो इथाइल आइसोप्रोपाइल मिथाइल चलाओगे, और अगर इसको आप वन मिथाइल इथाइल करते हो तो ethyl methyl one methyl ethyl चलाओगे।
Yes sir, सिर्फ आइसोप्रोपाइल को
इथाइल
सर आइसोप्रोपाइल नहीं थी।
कंसीडर करके
तभी तो रखा ना उस बंदे ने जिसने भी इस क्वेश्चन को Frame किया ना, वो आपके दिमाग को ही तो
Yes.
Yes.
Check कर रहा था कि आपको आइसोप्रोपाइल बताया था, नोमेनक्लेचर का पार्ट होता है, you should consider that.
Yes sir.
हाँ भाई,
Sir eighty seven.
Eighty seven.
Sir eighty three.
Which of the following compound has और have two halogen atoms और टू OH। देखो इथाइलिडीन का बताया था कि एक कार्बन की दो वैलेंसी फ्री होती है, Ethylidene.
Yes sir.
और शायद आपको एक बात बताई थी जब आपने मेरा अपोज किया था, सर डाई लिखना भूल गए, मैंने कहा इथाइलिडीन का बाय डिफॉल्ट मीन दो फ्री वैलेंसी होती है। आप में से हो सकता है किसी बच्चे की इतनी मेमोरी उसको याद आ जाए,
Yes sir.
किसी Clear ना, किसी की तो इतनी मेमोरी शार्प होगी, और कुछ लोगों को अपनी मेमोरी पे वैसे ही भरोसा होता है कि मुझे पुरानी बातें याद रहती हैं।
Yes sir.
सर किसी के लिए सभी को याद था क्योंकि अभी अभी बात हुई थी।
अभी अभी कब हुई थी? प्राचीन काल में हुई थी, पंद्रह पंद्रह दिन के आसपास हो गए।
रिसेंटली बात
तो मैंने बताया था हाँ हाँ नोमेनक्लेचर जब कर रहे थे, मैंने आपको बताया था, एक इथाइलिडीन डाइक्लोराइड लिख लो, चाहे इथाइलिडीन क्लोराइड लिख लो, एक ही बात है।
सर वो कोई पुरानी थी।
बेंजल डाइक्लोराइड लिख लो, बेंजल क्लोराइड लिख लो, एक ही बात है। तो अगर उसने कहा इथाइलिडीन क्लोराइड तो बाय डिफ़ॉल्ट इसका मतलब दो सीएल तो है इसके ऊपर। और इसका स्ट्रक्चर जो बनेगा, वो कुछ ऐसा बनेगा पहले वाले का। फिर कह रहा बेंजल, अब डाइक्लोराइड लिख गया जानबूझकर वो तो लिखने दो, हमें क्या फ़र्क पड़ता है। लो जी, बेंजल, इथाइलिन इथाइलिन का मतलब तो यही होता है बाय डिफ़ॉल्ट ही। पड़ोसियों की दो वैलेंसी फ्री अगर याद हो तो।
Yes sir.
Yes.
अब इसे जब ग्लाइकोल बोल दिया, दो OH के अलावा जोड़ोगे क्या? ओल, ग्लाइकोल। इसका पूरा नाम वैसे भी ग्लाइकोल ग्लाइकोल ही करते रहते हैं। इसको इथाइलिन ग्लाइकोल बोलती कम है, इसको बोलते हैं ग्लाइकोल। और जीएलवाई का मतलब होता है स्वीट। इसका टेस्ट मीठा होने की वजह से ग्लिसरीन, ग्लाइकोल, ग्लूकोज, वो जो तीन चार वर्ड्स हैं उसका मतलब ही होता है स्वीट, मीठा। तो ऑल ऑफ़ these answer आ गया। भूल गए शायद आप लोग।
सर थर्ड ऑप्शन ही नहीं प्रेडिक्ट हुआ।
Yes sir.
Glycol और कह रहा है इथाइलिन कह रहा है। इथाइलिन तो एटलीस्ट बना ही सकते थे ना आप लोग, मेरा कहना तो ये ये तो बन ही सकता था ना।
बना लिया था लेकिन ग्लाइकोल नहीं पता चला।
इथाइलिन बनाने के बाद ओल कह रहा था दो OH ही आएँगे बाय डिफ़ॉल्ट है वो तो।
एंड सर अनुषा कह रही है कि क्लास अनलॉक कर दो।
हाँ जी 88, 89, 90
No.
पूछ लो पूछ लो पूछ लो यार।
No sir.
Sir.
एक बार फिर देख लो 46 से लेकर 90 तक, एक बार फिर राउंड घुमा लो ताकि सारी जितने भी तुम्हारे दिल के अंदर गुस्सा भरा हो निकल जाए। अपने आप को लेके होना चाहिए वैसे ये गुस्सा तो।
सर एट्टी फाइव समझ नहीं आ रहा।
85 कौन सा हो गया? ये वाला?
यस
किसको नहीं समझ में आया? अमृत को?
सर मुझे
अमृत बात सुनो, तुम नोमेनक्लेचर में अल्फाबेटिकली एक नाम इथाइल रख दो, एक आइसोप्रोपाइल रख दो, मिथाइल रख दो। नंबर वन किसको दोगी आप? ई, आई और एम में से
इथाइल सर इथाइल को
नंबर वन दे दें। अब तुम टू थ्री टू थ्री किधर जाओगी, मिथाइल की तरफ़ या आई की तरफ़
आई की तरफ से।
जाओगी ना? चलो तो अब वो आपसे कह रहा है कि जो वन है वो वन पे रख दे, मैंने कहा हाँ जी रख दो।
यस सर.
थर्ड टू पे रख दे, मैंने कहा हाँ जी रख दो। तो पहला आंसर तो ठीक हो गया।
Yes sir.
चलो अब पीछे चलते हैं, वापस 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 वापस, चलो यहाँ तक पहुँच गए। अब मैं इसका नाम आइसोप्रोपाइल नहीं रख रहा, मैं कुछ ज्यादा टेक्निकल बनना चाहता हूँ, मैं अल्फाबेटिकली सारे नाम रखना चाहता हूँ, टेक्निकल नेम रखना चाहता हूँ। इसका नाम है one methyl ethyl, is it?
Yes sir.
चलो अब इथाइल को पहला नंबर दोगी,
Yes sir.
One methyl ethyl और मिथाइल में से पहला नंबर किसको दोगी?
वन मिथाइल को।
थप्पड़ नहीं पड़ता तुम्हारे?
Sir methyl methyl ethyl.
ओए एक मनोज है, एक मनोज कुमार है, एक मनोज कुमार बंसल है।
सर वो बोली तो मिथाइल ही थी बट उसने वन मिथाइल बोल दिया।
Yes sir methyl.
हाँ तो वन methyl बोल दिया तो One methyl तो फिर बाय डिफॉल्ट मैं तो ये समझूँगा ना वो वन मिथाइल इथाइल का नाम ले रही है,
Yes sir.
Yes sir.
Clear ना? तो एक वन मिथाइल इथाइल एक मिथाइल है, तो वन मिथाइल इथाइल और मिथाइल में से नंबरिंग किसको मिलेगी?
Sir methyl को।
तो इसका मतलब मैं वन इसको दूँगा, टू इसको दूँगा, थ्री इसको दूँगा। अब नाउ थर्ड नंबर ऑप्शन देखो, वन तो वन पे ही है और टू टू ये वाला, ये वाला टू और one at one, two at three and three at five, बिल्कुल ठीक जा रहा है। और थर्ड ऑप्शन में वन एट वन ही है, टू एट फाइव है, उल्टा घुमाओगी जब तुम, तो कुल मिलाकर जिसको तुमने थर्ड दिया वो तीन पे भी आ सकता है, पाँच पे भी आ सकता है, जिसको तुमने टू दिया वो तीन पे भी आ सकता है, पाँच पे भी आ सकता है, डिपेंड करता है आपने उसको आइसोप्रोपाइल दिया नाम या वन मिथाइल इथाइल दिया।
Yes. यस।
और वैसे ऐसा क्वेश्चन ना हमने करा हुआ था, ये कोई आउट ऑफ बॉक्स नहीं था।
Thank you, इसलिए thank you कि कम से कम कोई तो बंदा सपोर्ट कर रहा है कि <laughs> ऐसी बातें हम कर, कर चुके हैं, नहीं तो सबको पेपर दे के लगता है ये तो कराया ही नहीं, ये तो कराया ही नहीं, ये तो कराया ही नहीं।
शायद आपने जो प्रैक्टिस
नहीं सर ये वाला तो किया हुआ था सारा।
सर किया था
सर ऐसे डिफेम नहीं करते, इस क्वेश्चन में करवाया था ये आपने।
याद नहीं कहाँ करा है।
अरे एक उसके बाद भी पचास क्वेश्चन भेजे थे किसी बुक के,
यस
यस सर।
यस।
सर आपने तब भेजे जब एकदम मतलब प्रेशर एकदम पूरा अपना
और मैंने साफ
Yes sir.
गर्म था, कुकर फटने वाला हालत था सर, आपने तब भेजे सर।
कुकर कभी नहीं फटता, फालतू बात मत करो। <laughs> तुम्हारा कुकर तो अ,
सर एक तो आप क्वेश्चन भेज रहे थे, ऊपर से पापा कह रहे थे तू मॉडर्न एबीसी उठा, तू ये बुक उठा, मैं कहा एक चीज
ना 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 ना, उनको बोलो RPS assignment and book more than sufficient है। टीचर ने भेजने के बाद भी एक ऑप्शन दिया था आपको, if you have time then do it, ये लिखा था, ये नहीं कहा था इसको करना ही है।
उतना ही नहीं होता है सर कभी। yes.
Yes sir.
उसके बाद जब आप वेले हो गए तब मैंने फिर ऑप्शन दिया आज आपको कि उसको करो आप, क्योंकि तब आप एंजॉय कर रहे थे कुरकुरे खा खा के।
सर सर उसमें ना एक सिस और ट्रांस का क्वेश्चन था, वो बता दो एक बार।
वो कोई बात नहीं, इस राउंड में हो जाएगा वो सिस एंड ट्रांस का,
ओके।
सर वो आपने बताया हुआ है हमें केमिकल बॉन्डिंग।
यस सर।
लेकिन वो और अच्छे तरीके से हो जाएगा, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म इस राउंड में हो रही है।
वो उसके हिसाब ओके।
अब एक और चांस दे रहा हूँ 46 से 90 तक, जब टाइम लगी गया तो दो चार मिनट और लगा लो।
सर 83।
लो जी, पेपर ही बंद कर दिया था मैंने। <laughs> कितने निकम्मे लोग हैं यार।
सर आपने चांस दिया, हमने इसका एडवांटेज ले लिया।
मैं तो भी लगातार चांस देता हूँ, तुम लेते रहोगे पता है। <laughs> कोई ना कोई नया नया नंबर निकल के आता रहेगा।
सर वो दिन दूर नहीं होगा जब हम आपको सारे क्वेश्चन पूछ लेंगे।
वो दिन दूर क्या दूर, वो दिन तो आ चुका है।
एक्सक्यूज मी सर।
एक सेकंड यार, पेपर निकाल लूं इशमी, तो मेरी जान मत खाओ।
मैंने कब जान खाई आपकी?
पेपर निकालने दो यार मुझे पहले।
पेपर में ना सर आ, इस बार सर दिमाग लगाने वाला था पेपर सर, मजा आ गया पेपर
यस सर, बहुत
Yes,
number चाहे कम ही है।
नए डलवाए थे ना नए डलवाए थे क्वेश्चन यार, को कहा था भी Question नहीं रखो, क्वेश्चन नहीं रखो, क्वेश्चन नहीं रखो।
Yes, sir.
सर मजा तो आया, बस थोड़े नंबर ज्यादा अच्छे ही आ गए इस बार।
नंबर बहुत कम आए
ये बात ठीक है।
सर नंबर कम आए हैं पर टेस्ट अच्छा
नहीं, अच्छे आए सर, मतलब पेरेंट्स ने मुंह पे उसका अच्छा इनाम दिया सर, इतना अच्छा रिवॉर्ड मिला ना सर, मजा आ गया सर।
यस सर, इतना
तू उतना पार्थ गप्पे मारने में एक्सपर्ट है यार, मतलब जितनी तेरे से ना, जितनी फिकवा लो तेरे से, मतलब तेरे को इस मामले में अवार्ड मिलना चाहिए फेकू राम के, है ना?
Yes.
वैसे पड़ी तो नहीं, थप्पड़ तो नहीं पड़ा।
कौन मारता है पेरेंट्स सर आजकल यार, फालतू की बात।
नहीं मारते सर आजकल के तो।
नहीं नहीं, पहले
सर आजकल अगर आप बातें सुनोगे ना सर तो वो होता है ना, वर्ड्स
हाँ, वो
यस सर, बोलती है मारते।
में थप्पड़ मारने, वो बहुत बड़े सर।
हाँ, मतलब वो चेंज हो गया है, मॉडल बदल गया है, ताने मार मार के मारते हैं, वैसे नहीं मारते वो।
यस।
हाँ।
सर पहले क्या, पहला कह देंगे कोई गल नहीं, फिर होली घੱਟ हैगे नंबर थोड़े घੱਟ।
हाँ। हाँ, वो, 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 वो जरूर है
यस।
वो एम्बैरेसिंग होता है।
भी अगर तू ज्यादा चार क्वेश्चन ठीक कर लेता या कर लेती तो नंबर बीस ना बढ़ जाते तेरे, हैं?
यस सर, सेम यही कहते हैं।
और सर मैं एक्सपेक्ट
Yes sir.
भी कोई ना
बिल्कुल ठीक है सर।
एक सर और चीज है, मैं एक्सपेक्ट करता हूँ जब
कोई बच्चे ध्यान
रैंक भी अच्छा।
भी मुझे डांट पड़े ना तो मुझे अकेले में पड़े, जब कोई आसपास ना हो। जब साथ में मम्मा के फ्रेंड्स वगैरह होते हैं ना, मम्मा तब तब बोलते हैं यार तेरे इस बार बहुत कम आए, इतने कम आने नहीं चाहिए, तू पढ़ता ही नहीं है, पढ़ के राजी नहीं।
उनको ये होगा ना कि अगर पब्लिकली ह्यूमिलेशन होएगा ना तो हो सकता अकल आ जाए।
वो सर।
तो पड़ेगा, यस।
You पता नहीं इसका उल्टा इफेक्ट जा रहा है। वो कहता है जब इतनी बार बेइज्जती हो चुकी है तो इसको अब <laughs> नो रूल, उसको रूल बना लो, <laughs>
एक बार ही बचता है।
यस।
उसको रूल बना लो। तो ये पेरेंट्स को समझना पड़ेगा, एक बार ह्यूमिलेशन कर दिया उसके बाद नहीं सुधराना बनता तो फिर उसको अकेले में <laughs> सेट करो, पब्लिकली ह्यूमिलेट मत करो बच्चे को ना। और वैसे भी गलत है ये ना, एक्चुअल में मेरे को गलत इसलिए लगता है, मैं अपने घर पे कभी भी इसको ह्यूमिलेट नहीं करता, वो अपने आप सुधर गया। क्लियर? सुधर गया मतलब धीरे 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 अपना भी पढ़ना लिखना शुरू कर दिया उसने। ग्यारहवीं में समझ में नहीं आती चीजें यार, वो धीरे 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 आप बस लगे रहो, बारहवीं में अपने आप ही अच्छा हो जाना है सब कुछ। और ये कोई मैं ना ऐसे नहीं कि तुम्हें, अ, मतलब सिर्फ, अ, कन्विंस कर रहा हूँ, ये, ये रियलिटी है, सच है, ये, ये सच है। और ऐसा कुछ नहीं कि मैं आपको अब क्वेश्चन नंबर जो था ना वो कल करना भी, मेरे को पेपर ही नहीं मिल रहा, कहाँ गुम गया। एक ही था ना कोई?
यस सर,
83 बोल रही थी सर वो।
कोई नहीं, कल कर देंगे।
और वो सांची कहाँ है? सांची का सेवेंटी नाइन में बिल्कुल नहीं कराने वाला। कहाँ गई?
मैंने तो पूछा ही नहीं सेवेंटी
सेवेंटी नाइन किसने पूछा था?
आस्था का था,
मैंने सर मैं ट्राई करूँगी।
आस्था। हाँ कर लेना ट्राई ना। लास्ट वाले डे पे मैंने उसको लिखा है वो कहाँ से तुक्का लग गया?
गलत सर मेरा भी था वो।
यस सर आपने
हाँ, एक ही आंसर आ रहा था
मैंने ना एलिमिनेशन से सही कर दिया वैसे
सर अब अगर मैंने बता दिया एक ऐसा क्वेश्चन था ना सर जो इतना गंदा गलत हुआ और मैं बता नहीं सकता वो कौन सा था।
बता दे बता दे क्यों नहीं बता सकता?
इतना नाजायज क्वेश्चन था ना सर वो गलत हुआ मेरा और वो सिर्फ़ एक क्लिक के कारण गलत हुआ।
हाँ चलो।
सर फोर करना था वन हो गया सर उसका।
ओके।
बेइज्जती होनी थी अगर मैं
लेकिन एक बात करना वो जो क्वेश्चन भेजे थे ना आपको जैसे आज हमारा कुछ ज़्यादा मैटर नहीं हो पाता जैसे टाइम हमारे पास फाइव फिफ्टी एट हो गए सैंतीस मिनट है सैंतीस मिनट है थर्टी सेवन मिनट्स है। तो छोटी सी काम उस वो जो आपको क्वेश्चन भेजे थे ना कर ज़रूर लेना उसको ना किसी ऑथेंटिक बुक के क्वेश्चन है अगर वो आ जाते हैं तो इसका मतलब तैयारी होगी आपकी।
यस
क्योंकि हम हेलिक्स वाले थोड़े से घुमा देते हैं क्वेश्चन ना उस लेवल का पीएमटी टच नहीं करती कई बार। अब क्या करें हमें करना पड़ता है मजबूरी में। क्लियर तो वो जो क्वेश्चन दिए ना आपको पचास साठ क्वेश्चन थे मेरे ख्याल में उसमें इतनी होंगे।
सेवेंटी वन
दो चार को छोड़कर सारा करके पीछे आंसर की चेक कर लो फिर मेरे से पूछ लो उसको। तुम्हारा अगर वो आ गए ना इसका मतलब तुम्हारा नोमेनक्लेचर डन है।
सर नहीं हुआ था वो टेट्रा वाला।
कौन सा?
टेट्रा वाला
मेरे को लिख के भेज देना मेरे को व्हाट्सएप पे भेज देना पुत्र सबके लिए इनवाइटेड है। मैं कल सोल्व करके भेजूँगा आपको सारे वो उसमें जो जो आपको डाउट होंगे। एक से लेकर सेवेंटी वन तक थर्ड सेवेंथ नाइन्थ क्लियर फिर मैं कॉमन डाउट इकट्ठे कर लूँगा इकट्ठा सॉल्यूशन भेज दूँगा सबको।
ओके
ठीक है ना? चलो। अभी हम जीओसी पे चलते हैं भाई और बहनों। उसके अंदर आपको एक तो इलेक्ट्रोमेरिक इफ़ेक्ट करा दिया था एक इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल इश्मीत को कुछ बोलना है?
हाँ जी सर।
दसो दसो।
सर मैंने पहले भी कहा था सर कल वाले टेस्ट की आंसर की सेंड कर दोगे प्लीज़?
हाँ बस ये क्लास खत्म होती भेज देता हूँ।
Thank you sir.
ठीक है। तो जीओसी के अंदर आ, हम अब एक very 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 important topic करने जा रहे हैं जिसका नाम है RESONANCE. ठीक है जी? दो तारीख को पेपर आपका आपको पता चल गया होगा।
यस सर
यस
ठीक है जी? इस RESONANCE को आपने पहले देखा था चैप्टर का नाम हुआ करता था केमिकल बॉन्डिंग वहाँ एंडिंग में छपा हुआ था हमारी बुक के अंदर।
यस सर
हमारे सिनॉप्सिस में एंड में ठीक है ना? मैंने कहा था ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में वहाँ तो लगता आधा दिन पौना दिन। अब इसको लगेंगे कम से कम आज समेत कल और परसों दो दिन एटलीस्ट क्योंकि इसको समझना है प्रॉपर ये जान है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ये मान के चलो आप। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ठीक है जी? सबसे पहले साइंटिस्ट का नाम लिख दें जिसको दो दो बार नोबेल प्राइज मिला नाम तो पता ही होगा पोलिंग। Electronegativity
yes
yes sir line
Anshul क्या ड्राइविंग पे है कहीं किसी? कहाँ जा रही लड़की?
Yes.
हिम हिम वापिस आ रही है। ओके। हाँ जी ईयरफोन लगा रखे हैं ना कि साथ बैठे तुम्हारे परेशान होते हो लोग बाग।
करते हैं।
ओके नंबर टू बच्चे, इसकी डेफिनेशन ध्यान से सुनते रहना, जो तुम्हारी कमजोरियाँ उसको पकड़ो, तुम थोड़ा सा ना क्लास में टेंटेटिव तरीके से सुनते नहीं हो, ये हल्की सी कमी मेरे को जो लग रही है। पता नहीं तुम्हारा ध्यान इधर उधर रहता है और जो वीडियो ऑन नहीं करते हो तो बिल्कुल ही निकम्मे हो चुके हैं। उनका तो ध्यान क्लास में है ही नहीं बिल्कुल भी। नंबर कहाँ से आएँगे जब सुनते ही नहीं हो? डेफिनेशन की बात करते हैं, मैं इसको तीन चार बार बोलूँगा, ध्यान से सुनना। सेल्विया ने नंबर ले लिए? सेल्विया?
Yes sir.
कितने?
138 sir.
क्या बात है, नाइस, वेरी गुड। 140 नंबर, मतलब सब्जेक्ट समझ में आ रहा है, है ना?
Yes sir.
चलो ठीक बात है। तो होता एक्चुअल में क्या है, जब एक और गुरलीन, गुरलीन कह रही थी फोन करूँगी, किया ही नहीं उसने मेरे को फोन।
सर वो उस दिन मैं भूल गई थी आपको फोन करना।
कर लो बात, मेरे को याद था कि तुम्हारा फोन आएगा, अब तुमको याद कर लेते फिर। <laughs> तो मुझे पता नहीं था तुम्हारा मन, तुम्हारी प्रॉब्लम सोल्व होगी, क्या पता, इसलिए तुमने किया ही नहीं।
Excuse me sir.
कौन बोल रहा है भाई? वंश sir.
Sir Vansh.
हाँ जी वंश सर बोले प्लीज।
<laughs> सर अनिकेत ना मीटिंग मीटिंग में लॉक हो गया।
नहीं मीटिंग तो लो अनलॉक ही पड़ी है पुत्र जी, अब लॉक हो गई,
वो कह रहा।
अनलॉक हो गई, अनलॉक ही थी बेटा, मैंने वो शुरू शुरू में की थी, बच्चे पंगे लेते रहते ना। दिव्या आप भी बता दो यार, जब बात चली रही है बीच बीच में।
क्या सर?
नंबर बेटा जी, नंबर
हाँ जी सर, इस बार कम हो गए सर, 145।
145 स्कोर, मतलब समझ में आ गई नोमेनक्लेचर।
नहीं सर, फिर भी मिस्टेक्स थी है ना सर, फिर दुख होता है।
नहीं नहीं मेरा कहना ही कोई बात नहीं, देख लेना। हाँ हाँ हाँ, ये नेचुरल प्रोसेस है, मेरे साथ भी हो तो मुझे भी ऐसा लगेगा। अब जैसे वो क्वेश्चन नहीं चल रहा था तो मैं उसको अब अंदर अंदर मेरे गिल्ट फील हो रही है कि मैंने उसको एफएमएस बोल बोल कर भी एफएमएस क्यों नहीं किया, है ना। वो क्वेश्चन अभी था जो वन थ्री वाला, वन फोर के है ना उसको,
Yes sir.
Yes sir. Yes.
तो वो मेरे को फील हो रहा है अंदर अंदर।
Yes sir, yes sir.
अब वो उसको एक्सप्रेस नहीं कर रहा मैं, लेकिन कि मेरे को तो फील हो रहा है ना कि वो लिटरली मैं बोल रहा हूँ एफएमएस एफएमएस एफएमएस, फिर भी मैं उसको वन फोर कर रहा हूँ जबकि वन थ्री होना चाहिए। ठीक है, सबके साथ ही होता है। डेफिनेशन सुनो भी तीन चार बार ध्यान से सुनना। किसी भी एक मॉलिक्यूल के प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन करना है, थोड़ी देर में बोर्ड पे लिखूँगा, इसको तसल्ली से करेंगे दो तीन दिन में। सुनो, किसी भी मॉलिक्यूल के प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन करना है हमने, और एक स्ट्रक्चर, एक स्ट्रक्चर उसको एक्सप्लेन करने में कैपेबल नहीं हो पा रहा, तो हमें उसके दो या दो से ज्यादा स्ट्रक्चर ड्रॉ करने पड़ते हैं। तनवीर सर ने नंबर नहीं बताए, नहीं मैसेज भेजा कोई।
Sir 155।
चलो दुख हो रहा है यार, ठीक है, सेटिस्फेक्शन तो नहीं होगा पक्का,
नहीं है सर।
चलो कोई बात नहीं, लेकिन सब नोमेनक्लेचर समझ में आ गया कुल मिलाकर ना। एक स्ट्रक्चर किसी भी मॉलिक्यूल का सारी की सारी प्रॉपर्टी समझाने में कैपेबल नहीं हो पा रहा, then two और मोर स्ट्रक्चर्स are needed.
to explain the all properties of that compound. एक बार फिर, जब कभी भी एक मॉलिक्यूल का एक स्ट्रक्चर हम बना दें और वो सारी की सारी प्रॉपर्टीज एक्सप्लेन करने में कैपेबल ना हो पाए, तो हमें उसके दो या दो से ज्यादा स्ट्रक्चर ड्रॉ करने पड़ते हैं। और वो जो प्रोसेस है ना, दो या दो से ज्यादा स्ट्रक्चर ड्रॉ करने का, वो जो प्रोसेस है ना दो या दो से ज्यादा स्ट्रक्चर ड्रॉ करने का, उसी प्रोसेस को, उसी फिनोमिनन को हमने एक नाम दे दिया है RESONANCE. वो जो एक या एक से दो या दो से ज्यादा स्ट्रक्चर ड्रॉ करने का फिनोमिनन है, उसको नाम दे दिया हमने RESONANCE. और जो स्ट्रक्चर बनेंगे उनको बोल दोगे RESONANCE स्ट्रक्चर्स, उनको मिक्स करके एक फाइनल स्ट्रक्चर बनाओगे उसको बोलोगे RESONANCE hybrid. RESONANCE hybrid, hybrid का मतलब ये होता है मिक्सचर। लास्ट एंड फाइनल फिर बोर्ड पे लिख दूँगा। When one structure or one molecule is not capable to explain the all properties of that compound, then we have need to draw more than two, two or more, two or more than two structures to explain all properties of that compound. That phenomenon to draw, that phenomenon to draw the two or more structures of that molecule is known as the resonance, and the structures are known as resonance structures, and mixture of those compound is known as a resonance hybrid. Low ji, board पे आ रहा है जी definition. When single structure of the molecule is not capable to explain all properties, then two or more structures are needed to explain all properties of that compound or molecule. Phenomenon, then phenomenon to draw the, then phenomenon to draw the structures is known as resonance. Phenomenon is known as a resonance. Resonance structure draw करने का जो phenomenon है उसको हमने RESONANCE बोल दिया है। स्ट्रक्चर ड्रॉ करने का जो फिनोमिनन है उसको हमने RESONANCE बोल दिया है। And structures are known as, structures are known as resonance structures और इसी का एक और नेम चलता है canonical structures, canonical structures, canonical structures. और लास्ट एंड फाइनल लाइन लिख लो, mixture of this all structure is known as resonance hybrid. Mixture of the all structures is known as resonance hybrid. देखने में काफी लंबी सारी लाइनें हो गई, लेकिन अगर समझोगे ना तो कोई ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है। अपने दिमाग को तैयार करना, डेफिनेशन खुद की बना डालना। एक स्ट्रक्चर किसी भी एक मॉलिक्यूल का, उसकी कई सारी प्रॉपर्टीज एक्सप्लेन करनी है, भाई साहब कैपेबल ही नहीं हो पा रहा, तो यार उसकी सारी प्रॉपर्टीज समझानी है, तो क्या करें अब? तो फिर आपको एक से ज्यादा स्ट्रक्चर उसके ड्रॉ करने पड़ेंगे, और जहाँ एक से ज्यादा स्ट्रक्चर ड्रॉ करने की बात आ जाए, बस वो जो स्ट्रक्चर ड्रॉ करने का फिनोमिनन है ना, बस उसी का नाम RESONANCE है। स्ट्रक्चर ड्रॉ करने का जो फिनोमिनन है उसी का नाम RESONANCE है। तो चेक करते हैं जी इसको एग्जाम्पल के फॉर्म में। ये यूरिया एक ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है जिसका नाम आप में से, अ, कई बच्चों को पता है और मैक्सिमम सबको पता होना चाहिए। मैंने कहा था हम इलेवेंथ क्लास में इस पे बड़ी डिबेट किया करते थे, याद हो आपको तो। Amino methane amide, amino methane amide इसका एपिक नेम है यूरिया का, अगर याद हो आपको,
Yes sir.
Yes.
क्योंकि इसमें कीटोन नहीं है भाई और बहनों, अमाइड मेन फंक्शन ग्रुप है, अमाइड मेन फंक्शन ग्रुप है, समझे ना। और जो मेरी बात सुनो ना एक बात, जो बारहवीं में अभी थोड़े परेशान हो रहे हैं ना कि ऑर्गेनिक समझ नहीं आ रही सब, उसकी वजह पता है क्या? इलेवेंथ की ऑर्गेनिक को इग्नोर करना। और जब ऑर्गेनिक शुरू हुई थी ना, मैंने सारे बच्चों को बोला था कि डिस्टर्ब मत होना, अपने डेटा वेटा को अरेंज करके रखना, मेहनत करते रहना, क्योंकि ये तुम्हारा 33% पोर्शन संभालेगी दो सालों का। और तुमने अगर ग्यारहवीं नहीं संभाली ना ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, तुम गए काम से। और ऐसा पोर्शन जिसमें तुम्हें एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी, न्यूमेरिकल पे सोचना नहीं, कैलकुलेशन नहीं करनी, सीधे सीधे टिक मार के आने, और थोड़ा इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा इस साल। ये जो चल रहा है ये इन्वेस्टमेंट चल रहा है हमारा। बारहवीं ऐसे फिंगर टिप्स पे जवाब दोगे क्लास में बैठ के, और लोग आपको देखा करेंगे और इसको बड़ी ऑर्गेनिक समझ में आ रखी है, उसने इलेवन ढंग से पढ़ ली थी, आ रखी है, आ रखी है, अब क्या करें। क्लियर ना? चलो जी, अब यूरिया के बारे में पता है क्या पढ़े हम लोग? ये यूरिया जो है ना, ये वाटर सोल्यूबल है, आपको पता ही है, फर्टिलाइजर है। ये ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल होकर भी इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है ना, वो अच्छा खासा है, 132 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि इतना पॉसिबल होना नहीं चाहिए।
यस।
ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का एमपी इतना ज्यादा कैसे? मोलिकुलर वेट सिर्फ 60 ही है।
तो अगर इस स्ट्रक्चर को देखते हैं ना, तो हम सारी बातें एक्सप्लेन करने में कैपेबल नहीं हो पा रहे। यार ये पानी में कैसे घुल गया, यार इसका एमपी इतना कैसे बढ़ गया 132 डिग्री सेंटीग्रेड, मोलिकुलर वेट तो सिर्फ 60 ही है। तो कोई ऐसी वजह है जो इसके वाटर सोल्यूबिलिटी को, वाटर सोल्यूबिलिटी को while it is organic, जबकि ऑर्गेनिक के बारे में हमें ध्यान से पता है कि ऑर्गेनिक वाले मॉलिक्यूल इतने खतरनाक एमपीबीपी शो नहीं करते हैं। कोवलेंट कहाँ एमपीबीपी इतने शो करते हैं, कहाँ पानी में घुलते हैं, ये पानी में घुल रहा है, तो कोई ना कोई इसमें गड़बड़ है। मतलब ये अकेला स्ट्रक्चर ही सारी बातें समझाने में कैपेबल नहीं हो पा रहा, तो इसका इससे ज्यादा स्ट्रक्चर बनेंगे। अभी मैं जो स्ट्रक्चर बना रहा हूं ना, उसको यूं समझो कि तुम्हें सिर्फ ड्रॉ करना है और कुछ नहीं करना, ठीक है। जो मैं अभी बनाऊंगा यहां पर, ये मेरे पास NH2 plus CO minus और NH2, ठीक है जी, ये मैंने बना दिया इसका स्ट्रक्चर। ये मेरे को पता था इसलिए मैंने बना दिया, और कल क्लास खत्म होते होते तुम्हें भी पता चल जाएगा भी कैसे बना, और हो सकता है तुम में से दो चार पांच बच्चों को पता चल जाए नाइट्रोजन पे लोन पेयर है, नाइट्रोजन पे लोन पेयर है, लोन पेयर शिफ्ट हुआ क्योंकि sp3 sp2 वाला, ध्यान से सुनना, ये जो NH2 है ना, NH2, NH2, इसीलिए हाइब्रिड के क्वेश्चन पूछे थे आपसे। चार सिग्मा बॉन्ड है, ये sp3 है, इसका पड़ोसी sp2 है। Rule of chemical bonding, rule of GOC, rule of the organic chemistry क्या बोलता है, जिसके अंदर परसेंटेज एस कैरेक्टर ज्यादा है वो इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है अपनी तरफ, तो खींच लिया भाई। Lone pair move towards the sigma, lone pair sigma पे चला गया, डबल बॉन्ड हो गया, कार्बन की वैलेंसी ज्यादा हो रही थी तो ऑक्सीजन ने खींच ली इलेक्ट्रॉन्स को, क्योंकि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है। लेकिन मान लो ये तुम्हें बात समझ में नहीं आई, और चलो कोई बात नहीं, कल क्लास खत्म होते होते तुम्हें समझ में आ जाएगी, लेकिन मेरा जवाब क्या कि मुझे इस यूरिया का वाटर सोल्यूबिलिटी समझानी है, तो भाई पोलर है, समझ में आ गई, प्लस माइनस है, लेकिन पिछला मॉलिक्यूल तो नहीं समझा पा रहा था ना, मैं डेफिनेशन को, डेफिनेशन को एक्सप्लेन कर रहा हूं। एमपी भाई इसके अंदर डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शंस आ गए हैं, और जहां डाइपोल डाइपोल इंटरेक्शंस आ गए वहां मेल्टिंग पॉइंट बढ़ गया 132। लेकिन पहला स्ट्रक्चर तो नहीं एक्सप्लेन कर रहा ना ये बात। First structure is not capable to explain the water solubility and high MP of the urea.
Yes.
Then we have need to draw one more structure of urea to explain these two properties. मैंने डेफिनेशन के अंदर अपनी बातें डाल दी ये वाली। एक स्ट्रक्चर किसी भी मॉलिक्यूल का जब सारी प्रॉपर्टीज एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा हो तब मुझे उसके एक या उस एक के अलावा और स्ट्रक्चर ड्रॉ करने पड़ेंगे to explain the all properties. वो सारा फिनोमिनन RESONANCE है। तो यहाँ आपके सामने अमाइनो मिथेनामाइड जिसका नाम था यूरिया, उसका मोलिकुलर वेट सिर्फ 60 है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, फिर भी पानी में घुल गया, फिर भी एमपी 132 है। तो कोई वजह और है, वो वजह क्या है इसका? इसके अलावा एक स्ट्रक्चर और है, वो है RESONANCE स्ट्रक्चर इसका। उसमें हमने देखा वो प्लस माइनस पोलर, इसके अलावा उसमें dipole dipole interaction, that is the main reason behind the solubility and high MP of urea. इसका मतलब एक से ज्यादा स्ट्रक्चर इसको एक्सप्लेन करेंगे, अकेला स्ट्रक्चर एक्सप्लेन करने में कैपेबल नहीं हो पा रहा। ऐसे ढेरों बातें हैं, ढेरों ढेरों, तभी इसको मैंने आज का दिन, कल का दिन, परसों का दिन भी लगेगा। आगे बढ़े।
सर इस स्ट्रक्चर
हाँ जी बोलो बोलो।
सर सॉल्युबिलिटी का कैसे पता चला उस स्ट्रक्चर?
प्लस माइनस है, पानी में घुला इसलिए प्लस माइनस है ना,
ठीक है सर।
प्लस माइनस है ना।
यस सर, आगे सर।
हाँ जी, तो अगर किसी को RESONANCE शो करना है तो क्या-क्या कंडीशंस की रिक्वायरमेंट है? क्लियर ना? पहला डेफिनेशन, पहले साइंटिस्ट का नाम आ गया, फिर डेफिनेशन आ गई। अब conditions to show the resonance, तो लिखते हैं जी यहां पर हेडिंग है conditions to show the resonance. Conditions to show the resonance. अगर RESONANCE शो करना है तो कंडीशंस क्या चाहिए? तो इसका बड़ा सिंपल सा जवाब है, वैसे सिंगल शॉट का जवाब है, सिंगल सिंगल लाइन का जवाब है। क्लियर? वो है आपके पास sp2 hybrid planar 120 degree angle, बस। और इसका भी एक सिंपल सा जवाब है, conjugation. sp2 hybrid planar 120 degree angle conjugation. Conjugation is a primary need. अब ये कॉन्जुगेशन क्या है इसको समझने के लिए मैं आपको बता रहा हूं, ध्यान से सुनना और समझना कॉन्जुगेशन का मतलब क्या हुआ। लिसन केयरफुली, कॉन्जुगेशन का मतलब क्या है? कॉन्जुगेशन का मतलब है double single double single double, मतलब कहीं डबल है फिर एक डबल आने के बीच में उसके गैप है, सिंगल बॉन्ड है, double single double single double single double single. तो इसको मैं बोल रहा हूं alternate double single double single. ये पहला जवाब है कॉन्जुगेशन का। देखना चाहते हो अगर ऐसा कोई स्ट्रक्चर बोर्ड पे लिखा आ जाए, अगर बेंजीन जैसा कोई स्ट्रक्चर बोर्ड पे लिखा आ जाए तो टीचर की बात थी कि कॉन्जुगेशन आ गया उसके अंदर। सर ये कॉन्जुगेशन अभी समझा ना ऊपर, sp2 planar 120, ये कॉन्जुगेशन है।
अगर कोई भी sp2 hybrid है, तीन सिग्मा 120 है, प्लेनर है, तो आप बोलने वाले हो क्या कि उसके अंदर कॉन्जुगेशन आ गया, और कॉन्जुगेशन का पहला scene double single double single double single double single, ये कॉन्जुगेशन है। ऐसे और भी ढेरों मॉलिक्यूल बन जाएंगे, अभी चेक करवाऊंगा आपसे, पूछूंगा इसमें RESONANCE है कि नहीं है। चलो दूसरा, प्लस का साइन, माइनस का sign, lone pair of electron with double single double, alternate double single double with alternate double single double. Board पे देखना भी ध्यान से, डबल सिंगल OH, क्या RESONANCE है? अकॉर्डिंग टू RESONANCE तो होना चाहिए, क्योंकि मैंने जो कंडीशन में double single then lone pair आ गया, फिर डबल सिंगल प्लस का साइन आ गया, डबल सिंगल माइनस का साइन आ गया। तो negative is in conjugation, negative single double, lone pair single double, plus single double, ये कॉन्जुगेशन है। अगर ये लगातार चलता रहे तो RESONANCE ऐसे, देखो ना, ये तो मैंने भी लिमिटेड से बनाए थे, डबल सिंगल, ठीक है ना, अगेन डबल, फिर यहां मैंने माइनस का साइन लगा दिया। आप बोलोगे ठीक, नेगेटिव से शुरू करना, negative single double single double single, तो ऊपर वाले में कॉन्जुगेशन कम था, अगले वाले में कॉन्जुगेशन बढ़ गया। What mean of conjugation? Alternate single double single double single double single double. Plus के साइन के बाद एग्जैक्ट सिंगल देखना, फिर डबल सिंगल डबल, माइनस के साइन के बाद एग्जैक्ट सिंगल देखना, फिर double single double single double, lone pair के साथ एग्जैक्ट सिंगल देखना, आगे डबल देखना, अगर दो सिंगल आगे तो क्रॉस मार के आ जाना, कहते इसमें RESONANCE नहीं है। इनमें ऐसा क्या खास हो गया भाई, ये प्लेनर हो गए, ये 120 डिग्री पे आ गए, इफेक्टिव ओवरलैपिंग, वो बातें करूंगा आपसे मैं कि मैं बार बार तुमसे कॉन्जुगेशन की डिमांड क्यों करता हूं, मैं तुमसे प्लेनर की डिमांड क्यों करता हूं, क्योंकि इफेक्टिव ओवरलैपिंग होएगी और वो स्टेबिलिटी देता है मॉलिक्यूल को। चलो जी, इसके बाद सिंगल इलेक्ट्रॉन, जिसको आप लोग फ्री रेडिकल बोलते हो, विद ऑल्टरनेट सिंगल डबल। लो जी, डॉट से शुरू करना, फ्री इलेक्ट्रॉन से शुरू करना, सेवन इलेक्ट्रॉन सिस्टम है ये, लोन डॉट से शुरू करना फ्री इलेक्ट्रॉन से, सिंगल डबल हो रहा है, हाँ जी हो रहा है। अब इसको जितना आगे ले जाओ, लो जी मेरे साथ रहना, डॉट से शुरू करना, डॉट के बाद क्या बॉन्ड आ रखा है? सिंगल, उसके बाद है डबल,
सिंगल.
Yes sir.
Yes.
फिर सिंगल, फिर डबल, फिर सिंगल, फिर डबल, फिर सिंगल, बन गया conjugation.
Yes sir.
Yes.
Last and final, last and final, last and final, empty orbital, empty orbital bonded with lone pair, empty orbital of atom directly bonded with lone pair of electron of an atom. इसके लिए मैं अगले पेज पर आपको एग्जैक्टली इसका एग्जांपल दिखाता हूं। चलें भी देखें। हाथ खड़ा हुआ है किसी का, हाथ खड़ा हुआ आयुष का, हाँ जी,
सर सेकंड वाले में दो बार चार्ज नहीं रिपीट हो सकते?
कहाँ कहाँ कहाँ,
सेकंड वाला।
कैसे, मुझे थोड़ा बताना, मतलब मेरे दिमाग में डालो उस बात को, हम्म, कैसे एग्जांपल में मान लो
Sir negative single bond double bond negative single bond.
कैसे ये आ गया नेगेटिव, फिर सिंगल, फिर डबल, फिर नेगेटिव कैसे आएगा, वैलेंसी सेटिस्फाई नहीं हो पाएगी,
अच्छा ठीक है ठीक है
ठीक है ना। करेंगे ऐसा, टेंशन मत लो, अभी शुरुआत है, अ, ऐसे क्वेश्चन हम अटेम्प्ट करेंगे पक्का, ठीक है।
ओके।
सुनो अब लास्ट वाले का एग्जांपल, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये एम्प्टी ऑर्बिटल, और इस पे कौन पड़ा हुआ है, लोन पेयर। कोई पूछेगा इसमें RESONANCE है? बिल्कुल बिल्कुल है जी, ये लोन पेयर है, ये एम्प्टी ऑर्बिटल है, मतलब एग्जैक्ट सीन ही बनेगा ना। कोई एटम है, यहाँ दूसरा एटम है, इसके पास लोन पेयर है, इसके पास, अ, एम्प्टी और इसके पास लोन पेयर है। अगर ऐसा कोई सीन आपको दिख जाए तो समझो RESONANCE, पहली बात तो कॉन्जुगेशन है ये, और पक्का RESONANCE होएगा। अब इसको देखना और डिसीजन लेना, एफ एफ एफ, इस पे प्लस का चार्ज है, जहाँ प्लस है ना बच्चे, इसका मतलब उसका पेट खाली हो गया। प्लस का मतलब क्या होता है? डोनेशन।
Yes sir.
ठीक है, तो इसका पेट खाली हो गया और इस पे लोन पेयर बाय डिफॉल्ट ही है, तीन तीन, वो भी हमें तो एक ही चाहिए।
Yes sir.
तो is it the condition of conjugation? Yes, अभी बताया था आपको।
Yes.
Yes.
Yes sir.
Yes.
बोलो जी।
Yes.
अच्छा, आप इसको ना ऑब्जर्व करना, कॉन्जुगेशन है कि नहीं है। देखो क्या मान के चलते हो, कॉन्जुगेशन है इसमें?
Yes sir.
Yes.
Yes sir.
तो इसमें RESONANCE हो जाएगा।
Yes.
Yes sir.
C for conjugation, R for resonance. तो भाइयों और बहनों, इसमें बताओ कॉन्जुगेशन RESONANCE हो जाएगा?
यस सर, हो जाएगा।
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
इसमें बताओ।
यस सर, हो जाएगा।
Yes sir.
Yes sir.
Plus है, फिर सिंगल डबल है, है ना?
Single double single double. Yes.
No sir.
आराम से देखो, तसल्ली से देखो, काहे जल्दी डिसीजन ले रहे हो?
हो जाएगा सर, ऑल्टरनेट
हो जाएगा।
हो जाएगा
है, सिंगल डबल।
ऑल्टरनेट तो है sir.
Double single double
yes sir, हो जाएगा।
Double single.
single double
Yes sir, हो जाएगा।
यस Yes, हो जाएगा।
single double. तभी तो कहा था काहे जल्दी डिसीजन ले रहे हो भैया, है नहीं ना समझे?
समझ गए सर।
समझ गए।
समझ गए।
Yes sir.
अब तुम्हें <laughs> लैंग्वेज भी चेंज करके समझाना पड़ता है, ये भी एक कमाल हो गया। अब तुम्हें पंजाबी भी समझ आनी बंद हो गई। तुम अद्भुत आत्माएँ बन चुके हो सारे के सारे। ये तो शुक्र है तुम्हारे यहाँ पर पटाखे बैन नहीं हुए, नहीं तो तुम कमले आते। हाँ भाई, इसमें बताओ, इसका जवाब तो हमारे पार्थ सर देंगे।
तो मैं बता
बता दो जी, बिल्कुल बता दो।
सर, OH में ये नहीं होगा सर, क्योंकि इसमें पहले सिंगल आ रहा है फिर सिंगल आ रहा है।
हम किसी भी डायरेक्शन से पकड़ सकते हैं ना बात को, मेरी बात सुनो।
यस
सर अगर ओ वाली
यस सर, फिर हो जाएगा अगर ओ
हाँ, हाँ।
से होगा तो फिर हो जाएगा।
तो हमें जब चांस मिल रहा है, हमें जब चांस मिल रहा है तो हम क्यों इग्नोर करेंगे?
फिर हो जाएगा। यस।
हमें तो RESONANCE प्रोसीड करने से मतलब है, हुआ कि नहीं हुआ, double single double single double single double मिल गया तो हमने RESONANCE करवा दिया।
सर बट OH की साइड से तो नहीं
ना हो दूसरी साइड से तो हो जाएगा। मॉलिक्यूल में तो RESONANCE हो गया ना।
Yes yes.
Molecule में तो RESONANCE हो गया, तो मॉलिक्यूल में RESONANCE से मतलब है। लो जी, दस हो दस हो।
No sir.
नो सर
नो सर नहीं होगा।
आपने सिंगल बॉन्ड आ गया।
डबल सिंगल सिंगल आ गया।
सिंगल
सिंगल सिंगल आ गया सर दो।
डबल सिंगल सिंगल आ गया तो ये भाई साहब मना हो चुके हैं। इनमें RESONANCE नहीं होने वाला। अंशुल अगर अनकंफर्टेबल है तो वीडियो बंद कर सकती हो बेटा कोई दिक्कत नहीं है है ना? हमें तो देखना कंफर्टेबल है कि बच्चा नहीं है है ना? अमृत को हँसी क्यों आई? इस व्हाट्सएप मैसेज आया जो
मेरा ब्रदर सर वो मेरा ब्रदर आ गया।
सबको इस कैमरे पे ले आया करो। आप कैमरे पे हैं है ना?
सर इसमें
होएगा कि नहीं होएगा?
होएगा।
होएगा।
सर यस
होएगा।
आप समझ रहे हो ना क्यों होएगा क्यों नहीं होएगा ये क्लियर हो रही है ना बात?
यस
यस
चलो इसमें बताओ अब तुम।
होगा सर।
यस
होगा।
होगा सर।
होगा सर।
सर होगा।
होगा सर।
सर डबल सिंगल
नहीं होगा। नहीं होगा सर सिंगल डबल है।
सिंगल डबल
सर सिंगल डबल सिंगल।
दोनों साइड
होगा सर।
सर होगा।
सोच लो सारे सोच लो।
सिंगल डबल सिंगल आ
होगा।
ये तो सर अब आप स्लो पॉइजन बन रहे हो।
होगा सर।
अब एग्जैक्टली क्या होना चाहिए?
होएगा।
होगा।
होगा सर।
अभी जो कुछ बच्चे उस बच्चे की बात सुनो जिसने कहा था सर ये कॉन्जुगेशन तो है ही नहीं डबल सिंगल डबल कहाँ है इसके अंदर?
यस सर नहीं होगा सर।
सिंगल डबल
प्लस मेरी बात सुनो ना प्लस सिंगल डबल वो है नहीं माइनस सिंगल डबल वो है नहीं। न्यूट्रल में क्या चाहिए था? ऑल्टरनेट किसके साथ ऑल्टरनेट है मुझे बताओ ना ये किस कहाँ ऑल्टरनेट है? ऑल्टरनेट का मतलब at least double single double single alternate तो आए डबल सिंगल डबल सिंगल ऐसे आए तो सही। इसके पैरेलल में एक स्ट्रक्चर बनाता हूँ देखकर तुम्हारे दिमाग में बात चली जाएगी। लो डबल Single double ये
Yes, sir.
Yes, sir, ये
ऑल्टरनेशन आया तो सही।
ऑल्टरनेट
यहाँ तो कुछ ऑल्टरनेट आया ही नहीं।
यस सर
एटलीस्ट दो डबल के बीच में सिंगल तो आए तब तो कहेंगे यार सारे सिंगल हो तुम बोलोगे सारे सिंगल ऑल्टरनेट है एक दूसरे के साथ। डबल सिंगल डबल अब मेरी बात सुनो मेरी बात सुनो। प्लस तुम ना कॉन्जुगेशन का मतलब सीखो कॉन्जुगेशन का मतलब सीखो। दो मोबाइल के बीच में अगर आप माउस रख दो तो आप कहोगे दो मोबाइल के बीच में माउस और इसी को कंटिन्यू कर दो mobile mouse mobile mouse mobile mouse तो ये कॉन्जुगेशन हो गया। पता है आपको कैसे कॉन्जुगेशन हो गया? दो डबल के बीच एक सिंगल प्लस डबल के बीच सिंगल माइनस सिंगल के बीच डबल के बीच सिंगल डॉट डॉट और डबल बॉन्ड के बीच सिंगल दो डबल के बीच सिंगल ये है कॉन्जुगेशन ये इंग्लिश में इसका लिटरल मीन है। कभी डिक्शनरी में भी ढूंढना कॉन्जुगेशन का मतलब क्या है केमिस्ट्री को मारो गोली। वही यहाँ इन्होंने चला रखा है। कॉन्जुगेशन का मतलब है कि दो डबल फिर सिंगल। अब मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, एक खाली ऑर्बिटल एक भरा हुआ ऑर्बिटल, उसके बीच में सिंगल, हो गया ना कॉन्जुगेशन। ये तो चाहता है वो।
एक प्लस एक डबल उसके बीच सिंगल, एक माइनस एक डबल उसके बीच सिंगल, एक डॉट फिर डबल एक सिंगल, फिर डबल दो, दो डबल के बीच सिंगल। यहाँ तो कुछ ऐसा है ही नहीं ना।
यस।
चाहे तो पीछे चले जाओ, समझ में आ जाएगी कहानी।
आगे सर।
यस सर
इसमें दसो।
नहीं होगा सर।
नो होगा नहीं होगा।
नहीं होगा।
नहीं होगा।
डिसीजन थोड़ी जल्दी नहीं लेते तुम लोग, लोन पे है ना?
सर, लोन
होगा सर, लोन पे है सर, तीन तीन।
होगा
सर, होगा।
हाँ? वो मूवी नहीं देखी थी वो गदर मूवी की, अगर आ, वो तारा सिंह के पास वो क्या वीजा है पासपोर्ट नहीं होएगा तो क्या वो पाकिस्तान नहीं जाएगा? तो भाई जब लोन पर दिखाओगे नहीं तो लोन पर होएगा नहीं। मैंने नहीं दिखाया, अरे दिखाया है तो सही यार उस पे।
यस सर है।
मैंने आपको बताया था ना, रोज मैं अब ऐसी टी शर्ट पहन के आना शुरू करूँ जिसपे लिखा हो मैं केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ। <laughs> ये कमाल की बात कर रहे हैं यार। तो क्लोरीन पे अगर लोन पेयर नहीं लिखा बाय डिफॉल्ट है उस पे, बाय डिफॉल्ट है उस पे। क्लोरीन पे अगर लोन पेयर नहीं लिखा है महान आत्माओं तो उस पे लोन पेयर बाय डिफॉल्ट है, लिखना थोड़ी पड़ेगा बार पर। तो लोन पेयर सिंगल डबल अभी तो चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था, हो गया। कहा भैया समझे कि नहीं?
यस।
समझ गए।
चलो अच्छी बात है। अब तो मेरा लैंग्वेज बदल के बोलना पड़ा करेगा, या वो मैं अंश वाली लैंग्वेज बोला करूँगा हरियाणवी, तब तुम्हें क्लियर होएगी सारी बातें। क्यों भी अंश?
सर अभी आप कौन सी लैंग्वेज बोल रहे थे?
मैं भी यूपी और बिहार की लैंग्वेज बोल रहा था।
सर हरियाणा वाली तो बड़ी एग्रेशन वाली होगी ना सर।
वो खतरनाक होगी वो।
समझता है कि डंडा मारूं?
हाँ वही करना पड़ेगा। अरे भाई मान रहे हैं कि नहीं है, ऐसे बोलेंगे फिर। चलो हाँ जी।
सर पिछली स्लाइड
आगी जी आगी, आपके बिना कहीं आगी, मुझे पता था क्या बोलने वाले।
वाले।
लो जी, इसमें टाइम लगाना मस्ट इसलिए है ना क्योंकि कॉन्जुगेशन जब समझ नहीं आएगा आगे मैं कुछ नहीं कर सकता, मेरे हाथ खड़े हो जाएंगे, नहीं समझ में आता है RESONANCE. कॉन्जुगेशन को समझना जरूरी है।
सर नेक्स्ट स्लाइड दिखा दीजिए।
रे भाई तनवीर क्यों खुश हो रहा है भाई?
Yes sir done.
रे भाई तनवीर, तनवीर खुश हो रहा है भाई, इससे पूछो क्यों खुश हो रहा है ये, इसको कुछ एक्स्ट्रा चीज समझ में आ गई मुझे लगता है। तनवीर बता के जाना पड़ेगा तेरे को आज।
आप बड़े फनी लग रहे थे।
क्या कह रहा है
सर? आप बड़े फनी लग रहे थे सर, वो स्लैंग बोलते हुए।
अच्छा।
सर वैसे ना हमारे स्कूल में एक सर बोलते थे।
यार कुल मिला के ना जो मेरे को समझ में आया ना, ये जो सब्जेक्ट है ना, चाहे केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, जूलॉजी है, बोटनी है, ये है डेड सब्जेक्ट, नॉन लिविंग। इनको समझाने के लिए बच्चों को जोड़ना पड़ता है अपने साथ में ना, नहीं तो ये समझ में नहीं आने, नहीं आने, नहीं आने। इसके लिए बच्चों को फील ही करवाना पड़ेगा कि हम जुड़े हुए आपस में, जो हम बात कर रहे हैं नॉर्मल बात कर रहे हैं।
और बीच बीच में सब्जेक्ट पढ़ाते रहो तो समझ में आएगी बातें। बस उसमें बच्चे का इंटरेक्शन और बच्चे का अटेंशन ज़रूरी होता है बस। वो क्या करें उसके लिए? क्यों भाई? तनवीर सिंह।
Yes sir.
हम्म? अब लो जी, फैसला लो इस पे अब आप।
Yes sir.
होगा सर।
होगा सर।
होगा होगा।
होगा सर।
बिल्कुल अब सही जाने लग गए हो आप लोग। बधाइयाँ।
यस।
ठीक है, डबल सिंगल डबल इस तरफ़ चला जाएगा ये, ठीक है जी। अब ऐसे ढेरों केस होते चले जाएँगे जिसमें आप RESONANCE ड्रॉ कर सकते हो। क्लियर है? अब आपका ना एक इसमें एग्जांपल नंबर थ्री है, उसको डन कर लेना। अब मैं characteristic feature of resonance structure लिख रहा हूँ, यानी RESONANCE के करेक्टरिस्टिक लिख रहा हूँ, RESONANCE के करेक्टरिस्टिक्स। ठीक है जी, ये यहाँ बंद हुआ, पहले डेफिनेशन आ गई, फिर कंडीशंस आ गई, फिर RESONANCE शो करने के लिए आपको क्या क्या कंडीशन चाहिए, वो है कॉन्जुगेशन। अब इसके करेक्टरिस्टिक्स आ रहे हैं बच्चे ऑफ the RESONANCE. RESONANce के करेक्टरिस्टिक्स में नंबर वन, जो पीछे RESONANCE स्ट्रक्चर कोई बनाया हो ना हमने, तो वहाँ देख के पता चल जाएगा एटम्स की रिस्पेक्टिव पोजीशन बदलती नहीं है। देखो आ, ये देखो, जब मैंने यूरिया का RESONANCE बनाया ना, तो NH2 अपनी जगह, CO अपनी जगह, NH2 अपनी जगह, NH2 C, NH2 सब कुछ अपनी जगह पड़े थे। तो respective position of all element remain same. Resonance पे अगर आपने एटम की पोजीशन हिला दी, मैंने बुक्स में ऐसे क्वेश्चन भी देखे हैं, वो दो स्ट्रक्चर लिखता है, उसमें एटम्स की पोजीशन हिला देता है, बोल देता है क्या ये RESONANCE स्ट्रक्चर है, तो आंसर आता है नो, कभी हो ही नहीं सकते, क्योंकि RESONANCE स्ट्रक्चर में कभी भी एलिमेंट्स की रिस्पेक्टिव पोजीशन चेंज नहीं होती है। तो लिख लो अपनी कॉपी में, respective position of all elements remain same. कोई भी एलिमेंट अपनी पोजीशन नहीं बदलता ड्यूरिंग RESONANCE. अगर एलिमेंट की पोजीशन बदली हुई आ गई तो समझो वो RESONANCE है ही नहीं। और किन्हीं दो स्ट्रक्चर के बीच में आप डबल हेडेड एरो लिखोगे, अगर आप दो RESONANCE स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहे हो ना, उसके बीच में डबल हेडेड एरो लिखोगे, इसको भी लिख दो, inter conversion of two resonance structure. RS का मतलब है resonance structure, is shown by double headed arrow. वो डबल हेडेड एरो कुछ ऐसा है, ये दो RESONANCE स्ट्रक्चर का इंटर कन्वर्जन शो करता है। दो RESONANCE स्ट्रक्चर का इंटर कन्वर्जन, एक दूसरे में दूसरा पहले में, पहला दूसरे में दूसरा पहले में चेंज हो रहा है, उसको आप शो करोगे। गुरुसिद्धक को उबासी आ रही है, interaction inter conversion of two structure, क्यों भी गुरुसिद्धक?
है? चाय मंगाई जाए। नहीं। उबासी नहीं लेनी होती बच्चे। Clear? Respective position of all element remain same, सभी एलिमेंट की पोजीशन सेम पड़ी रहेगी। और जब भी कोई दो स्ट्रक्चर एक दूसरे में इंटर कन्वर्जन होएगा तो बीच में आप डबल हेडेड एरो दोगे, इसका मतलब RESONANCE चल रहा है वो। ठीक है, वन मोर थिंग ध्यान से सुनना, sum of lone pair bond pair remain same. मतलब मेरी बात सुनना, अगर पहले स्ट्रक्चर में बॉन्ड पेयर आठ है, लोन पेयर दो है, तो अगले वाले में, अगले वाले में बॉन्ड पेयर बढ़ गए, नाइन हो गए, लेकिन लोन पेयर एक हो गया। कुछ ऐसा हुआ कि लोन पेयर बॉन्ड पेयर में कन्वर्ट हुआ और RESONANCE का फिनोमिनन है, लेकिन सम सेम रहेगा, जोड़ सेम रहेगा। जाना मेरे साथ में तो आओ, अभी एक मिनट लगेगा बस। ये देखो, कोई गिन सकता है इसमें कितने बॉन्ड पेयर्स हैं यूरिया के अंदर? Bond, bond N H N H C double bond, how many bond pairs in the N H two C N H two bond pair? Sigma bond और पाई बॉन्ड मिलाकर कितने बॉन्ड है?
फोर।
फोर।
फोर है सर।
मुक्का ना खा लेना तुम लोग।
सेवन
आठ है सर, आठ है सर।
अरे एट है।
एट है सर।
दो ये रे, तीसरा ये रहा, चौथा ये रहा, पांचवा ये रहा, छठा ये रहा, सातवां, आठवां, आठ है।
सातवां। यस सर, एट है।
ये काम कभी किया करते थे हम लोग केमिकल बॉन्डिंग में, तुम वापस वहीं पहुँच गए।
Yes sir.
आ गया याद सर।
अद्भुत लोगो। इसमें गिनना कितने बॉन्ड्स हैं, सिग्मा पाई वाई सब गिन गुन के, how many bond pairs?
Eight है सर।
एट ही है
सर।
ध्यान से देख लो यार, मुझे तो एक नहीं लग रहे।
सर नौ लग रहे हैं।
एट ही है सर। नौ
देखें एक बार, दो ये हो गया, सुनो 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 सुनो, दो ये हो गए,
कहाँ से?
एट ही है।
दो ये हो गए, तीन चार पाँच छह सात आठ ही है।
ठीक है। Yes, sir. Yes sir.
Clear? और पिछले वाले के लोन पेयर गिनता हूँ मैं, देखो एक ये रहा, दूसरा ये रहा, और दो इस पे है ऑक्सीजन पे। ऑक्सीजन जब डबल बॉन्ड में होता है दो लोन पेयर, चार हो गए।
Yes, sir, चार।
इसमें गिने, ये तो बेचारा खत्म कर गया अपना। एक ये रहा, इस पे न- दो तो थे, एक नया आ गया,
तीन। चार।
तो बॉन्ड पेयर लोन पेयर का सम आठ प्लस चार बारह था, अभी भी आठ प्लस चार बारह है।
यस।
ये करेक्टरिस्टिक है, sum of lone pair bond pair remains same. Sum of last and final, एक मिनट ऊपर निकल गया, sum of the lone pairs and bond pair of electrons remains same in all resonance structures. RS का मतलब है RESONANCE स्ट्रक्चर, बाद में गूगल करते रहो आरएस का मतलब क्या है, क्लियर ना? आरएस मतलब RESONANCE स्ट्रक्चर्स। तो भाई और बहनों, आज की सभा यहीं समाप्त होती है, मिलते हैं कल। कल भी मुझे लगता है अब दो तीन दिन चार दिन थर्ड क्लास ही लगा करेगी। आयुष के पास कोई क्वेश्चन है?
सही है सर।
आयुष बोलना।
आरपीएस।
अभी नहीं अभी नहीं, कल कल से शुरू करेंगे। अभी ऐश करो तुम, वो नोमेनक्लेचर क्वेश्चन करो पूरे।
Okay.
Okay sir.
<laughs> अमृत खुश होगी, ऐश ऐश का नाम सुनते ही ना सबसे ज्यादा खुशी कहती है अब चलो ऐश करते हैं।
सर मेरा परसों पेपर है स्कूल में सर।
ओके, फिर ऐश तो कर ही नहीं सकते अब तुम्हारी जिंदगी से ऐश खत्म हो <laughs> अच्छा नहीं नहीं अभी नहीं करनी, आरपीएस करेंगे, इकट्ठे मिलके करेंगे, टेंशन ना लो।
सर फिर उसके लिए टाइम मिल गया ना सर.
ठीक है जी,
Yes.
Thank you sir.
चलो ओके जी,
Yes thank you sir.
Thank you sir.
Okay बेटा, गॉड ब्लेस यू बेटा।